हेलो एवरीवन, तो फाइनली IB के आंसर की आ चुकी है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि पाँच दिनों के अंदर आंसर की आती है और पाँच दिनों के अंदर ही आंसर की आ गई है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे इसके एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में। अब तो यहाँ पर क्लियर है कि कितने स्कोर किसके आ रहे हैं, तो बहुत सारे कैंडिडेट ने अपना स्कोर भी शेयर करा है। तो देखेंगे क्या कट ऑफ रह सकती है और कुछ नंबर ऑफ फैक्टर पर आपका कट ऑफ डिपेंड करता है, जैसे कि एग्ज़ाम का लेवल कैसा आ रहा था, ठीक है, मतलब कैसा आया एग्ज़ाम का लेवल, फिर आपके जो वैकेंसी है वो कितने हैं, कितने गुना कैंडिडेट मेंस में बुलाए जाएंगे, ये सब इंपॉर्टेंट चीज़ है। और नॉर्मलाइजेशन के बारे में थोड़ा सा बात करेंगे। बहुत सारे कैंडिडेट पूछ रहे हैं कि नॉर्मलाइजेशन यहाँ पर होगा या नहीं होगा, तो वो भी क्लियर कर दूंगा। सबसे पहले हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट फैक्टर के बारे में जिस पर आपका कट ऑफ डिपेंड करता है। सबसे पहले ये देखी जाए कि वैकेंसी कितनी है, तो यहाँ पर वैकेंसी है आपकी नौ सौ पंचानवे। अब इसके दस गुना कैंडिडेट जाएंगे मेन एग्जामिनेशन में, यानी कि लगभग देखा जाए तो दस हज़ार कैंडिडेट ऐसे होंगे जो कि मेन एग्जामिनेशन में जाएंगे। फॉर्म फिलअप कितना हुआ था, तो छः लाख अराउंड आपको रजिस्ट्रेशन देखने को मिला था। अटेंडेंस वगैरह मिलाकर अगर एक राउंड फिगर लिया जाए तो आप अगर फिफ्टी परसेंट भी अटेंडेंस मान के चलते हो, जैसे कि एसएससी में रहता है फोर्टी परसेंट के अराउंड ही अटेंडेंस हमें देखने को मिलता है, तो इसमें थोड़ा फीस ज़्यादा है तो हो सकता है कि फिफ्टी परसेंट अटेंडेंस लगाओ, ठीक है। तो एक एवरेज डाटा आप लेके चलोगे तो आप मान सकते हो कि तीन लाख कैंडिडेट ने एग्ज़ाम दिया होगा और काफ़ी सारे कैंडिडेट ने एग्ज़ाम छोड़ भी दिया होगा, क्योंकि आप देख सकते हो जो मौसम था एग्ज़ाम जब हुआ था उस टाइम काफ़ी ज़्यादा ठंड थी, ठीक है। तो जिनका प्रिपरेशन बढ़िया था वैसे ही कैंडिडेट लगभग सेंटर पे पहुंचे थे, ठीक है। जो ऐसे ही भर दिए थे उन्होंने छोड़ ही दिया होगा, ये हम मान के चलते हैं। तो लगभग ये डाटा आपका है। अगर इसको हम देखें कि पर सीट कितना कैंडिडेट यहाँ पर रहेंगे, अगर पर सीट कंपटीशन की बात करें तो जो आपका डाटा है नौ हज़ार नौ सौ पचास, इतने कैंडिडेट में फ़िलहाल आपको फ़िलहाल आना है। तो अगर देखें तो एक सीट पर लगभग तीस कैंडिडेट रहेंगे, ठीक है। अब तीस में भी ऐसे कैंडिडेट का चांसेस ज़्यादा है जो पहले से तैयारी कर रहे थे या पहले कोई एग्ज़ाम दे चुके थे, उनकी तैयारी बेहतर थी। जो बिगनर है उनके लिए तो बहुत कम चांस है, क्योंकि जैसा कि क्वेश्चन का पैटर्न चेंज हुआ, आपको पता होगा कि लगभग हर सब्जेक्ट की हम बात करें, अगर रीजनिंग की बात करें तो रीजनिंग में लगभग चार से पाँच क्वेश्चन ऐसे आ गए थे जो कि लेंदी था। यानी कि लेंदी का मतलब क्या है, उसमें स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आ गया। जैसे कि कोडिंग में ही दे दिया कि आप मैच करिए कि इसमें से किसका कोडिंग सही है और किसका कोडिंग गलत है, ठीक है। इस टाइप से क्वेश्चन आया था और एक पैटर्न आपको दिया गया था। तो उसमें लगभग जो बिगनर है उसको एक से डेढ़ मिनट टाइम लगेगा ही लगेगा, अगर कितना भी वो जल्दी कर, वो जल्दी करने का कोशिश करे तो। अगर आप बहुत एक्सपर्ट हो तो बिल्कुल आप विद इन वन मिनट में कर सकते हो, लेकिन जो बिगनर है उसको एक मिनट से ज़्यादा लग रहा था, ठीक है। तो चार से पाँच क्वेश्चन ऐसे थे इसमें टाइम लग रहा था। अब चार से पाँच क्वेश्चन में अगर आप इतना टाइम दे देते हो, ठीक है, तो आप पैनिक तो हो गई। मान लो कि आप चार से पाँच क्वेश्चन में एक एक मिनट दे दिए तो आपका जो एक से डेढ़ मिनट आप मान के चल सकते हो, तो आपका जो टाइम है छः सात मिनट आपका सिर्फ पाँच क्वेश्चन बनाने में ही निकल गया।
तो इंसान क्या होता है उस टाइम पे पैनिक हो जाता है, देखता है कि मुझे और क्वेश्चंस बनाने हैं, जो ईजी क्वेश्चन है उसको भी वो गलत करने लगता है। तो ऐसे में ही जो आपका स्कोर है वो ख़राब होता है, एग्ज़ाम भी ख़राब होता है, ठीक है। मैथ्स में सेम सिचुएशन था। मैथ्स में क्या किया, स्टार्टिंग में ही आप देखोगे तो स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन रहता है। उसके बाद आप मैथ के अगर पंद्रह से बीस के बीच में अगर क्वेश्चन उठा लो, ठीक है, तो उसमें पाँच क्वेश्चंस ऐसे हैं जिसको आप दो मिनट में निपटा सकते हो बिना पेन पेपर उठाए, ठीक है, दो मिनट में निपटा सकते हो। रेशियो का इजी क्वेश्चन डाल दिया गया इंड में, जो इंड में जो क्वेश्चन डाला गया वो ईजी डाला गया। नॉर्मली एग्जाम में यही किया जाता है कि स्टार्टिंग के कुछ क्वेश्चंस आपको हार्ड दिए जाएंगे जिसमें क्या फंसो, तो ऐसे क्वेश्चन को स्किप करना था, बाद में उस पर जाते अगर आप तो बेहतर होता, ठीक है। तो ये कुछ गलतियाँ होती है बिगनर से। तो इससे क्या हुआ कि पेपर लेंदी आया और बहुत सारे कैंडिडेट जो अच्छे कैंडिडेट थे उनके भी अटैम्प्ट थोड़े से कम रह गए। फिर सेम सिचुएशन आपका इंग्लिश में भी हुआ। इंग्लिश में भी उस टाइप का आ, पूछ दिया गया, जैसे कि मैच एंटोनम्स, एक साइड आपका वर्ड दिया गया, उसके बाद उसका एंटोनम दिया गया, फिर आपको मैच करना है कि किसका कौन सा एंटोनम है, ठीक है। तो उसमें भी टाइम काफ़ी ज़्यादा कंज्यूम हो गया। तो वो थोड़ा सा ये था कि लेंदी पेपर बना दिया गया, जिसकी वजह से कैंडिडेट के अटैम्प्ट कम हो गए। लगभग पाँच से छः नंबर तो जो अच्छे कैंडिडेट थे उनके कम हो गए, और जो बिगनर थे उनके तो दस बारह नंबर भी कम हो गए, आप ये बोल सकते हो, ठीक है। तो लगभग अगर हम अटैम्प्ट की बात करें कि एवरेज अटैम्प्ट की, तो पचपन से लेकर साठ के बीच ही कैंडिडेट के अटैम्प्ट आ रहे हैं। हालांकि कट ऑफ थोड़ी सी ज़्यादा रहेगी क्योंकि आप देखो वैकेंसी काफ़ी कम है और कैंडिडेट लगभग अच्छे खासे हैं, एक सीट पे तीस आप समझ ही रहे हो कि कंपटीशन बढ़िया है, ठीक है। तो अगर हम एक एनालिसिस के बेसिस पे देखें कि जो आपका कट ऑफ है एक्सपेक्टेड वो क्या रहेगा, तो सो अगर आप एक यूआर कैंडिडेट हो और आप ये पूछ रहे हो कि सेफ स्कोर क्या है, तो अगर आपने या आपके आंसर की में आपको 56 से लेकर 62 के बीच नंबर्स दिखा रहे हैं, आ रहा है आपका ओवरऑल नंबर इतना आ रहा है, यानी कि आपका नेगेटिव करके इतना आ रहा है, तो आप आगे की तैयारी कर सकते हो। और जो कैंडिडेट ओबीसी से है उनके लिए भी मैं बोलूँगा, क्योंकि देखो ओबीसी और यूआर का सेम कट ऑफ रहता है लगभग, तो ओबीसी कैंडिडेट पचपन से साठ के बीच अगर स्कोर कर रहे हैं तो बिल्कुल उनको मेंस की तैयारी करनी चाहिए। और मेंस का एग्ज़ाम भी थोड़ा डिले होता है, जैसे कि प्री का रिजल्ट आने के कुछ दिन बाद ही मेंस का एग्ज़ाम होता है, तो टाइम आपको अच्छा खासा मिल जाता है। और मेंस में डिस्क्रिप्टिव होता है तो उसके लिए प्रिपरेशन करनी चाहिए, अच्छी प्रिपरेशन। जो हिंदी मीडियम वाले हैं उनके लिए तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, तो जो हिंदी मीडियम वाले हैं उनको अभी से ही लगना पड़ेगा, ठीक है। तो ये कुछ रहता है सिनेरियो। अगर हम आगे बात करें एस सी एस टी की, तो जो एस सी कैंडिडेट है अगर वो फिफ्टी प्लस भी करके आए या फिफ्टी का राउंड भी है तो उनका चांसेस बहुत है। और जो एस टी कैंडिडेट है फोर्टी फाइव प्लस भी अगर स्कोर कर रहे हैं तो उनके चांसेस हैं कि वो ईजिली यहाँ से क्वालिफाई कर सकते हैं, ठीक है। ये कुछ एक्सपेक्टेड कट ऑफ रह सकता है। जो एग्ज़ाम हुआ है उसके बेसिस पे मैं आपको बता रहा हूँ, जो कैंडिडेट ने स्कोर शेयर करा है After Answer key उसके बेसिस पे ये कट ऑफ बता रहा हूँ, ठीक है। तो लगभग कट ऑफ इसी के अराउंड जा सकती है।
और जो भी कैंडिडेट ये पूछ रहे हैं कि नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं होगा, देखो नॉर्मलाइजेशन जब भी मल्टीपल शिफ्टों में एग्ज़ाम होता है तो होना फिक्स है। और नॉर्मलाइजेशन का इम्पैक्ट हमें तब ज़्यादा देखने को मिलता है जब एक शिफ्ट हार्ड और एक शिफ्ट ईजी आता है। तो यहाँ पर कुछ ऐसा नहीं था, हर शिफ्ट में उस टाइप के क्वेश्चन दिए गए, लेंदी क्वेश्चन था, जैसे आपका टाइम एंड वर्क का ही क्वेश्चन आप देख लो, बहुत ज़्यादा लेंदी पूछा गया। आप देखो तो लगभग 9 से 10 लाइन का क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। उसमें कॉन्सेप्ट ज़्यादा कुछ हार्ड नहीं था, लेकिन वो टाइम कंज्यूमिंग था। आपको क्वेश्चन पढ़ने में भी लगभग समझने में भी आपको एक मिनट लग सकता है अगर आप बिगनर हो तो, ठीक है। तो ये दिक्कत थी। तो ये कुछ स्कोर रहेगा सेफ स्कोर की अगर हम बात करें तो। तो ये आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.